आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में गिवन है अगर eta जो है वो ज़ीरो टू वन के बीच में है तो demand क्या होगा। तो eta क्या रिप्रेजेंट करता है? eta रिप्रेजेंट करता है इलास्टिसिटी, इलास्टिसिटी ऑफ demand, ठीक है। अब इलास्टिसिटी ऑफ demand क्या होता है कि ये हमें बताता है, it denotes, it denotes the degree, the degree by which, by which demand, demand, uh, response to change, response to change in other factors. तो अगर हम other factors let's say price या quantity supplied, इसमें अगर हम चेंज करते हैं तो उससे demand पे क्या इफेक्ट होगा, उसे हम इलास्टिसिटी ऑफ demand कहते हैं। और अगर eta ज़ीरो और वन के बीच में लाई करता है तो हम कहते हैं वो इनइलास्टिक है, मतलब उसे बहुत टाइम लगेगा चेंज होने में, ठीक है। दैट मीन्स ऑप्शन टू जो है वो करेक्ट हो गया। This is our required answer.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।